तो गाइज आज की वीडियो में अपन डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं between NTPC green and competitors. तो कौन है उनका मेन कंपटीशन? उसका एक मेन कंपटीशन है that's Adani green. Of course आप समझ गए होंगे अडानी ग्रीन ही मैं क्यों चूज किया, जबकि उस पर केस और सब चल रहा है। नहीं गाइस, इतना बड़ा दिक्कत नहीं है वो अभी के लिए, उनके प्रोजेक्ट्स थोड़ी कैंसिल हो गए सबके सबकी, वो केस चल रहे हैं तो प्रोजेक्ट्स कैंसिल हो चुके हैं। उनके भी एम्बिशियस गोल्स है और इसके भी एम्बिशियस गोल्स है, बट अच्छे से कंपेरिजन करेंगे, वैल्यूएशन, फंडामेंटल सब कुछ। तो बिना टाइम बर्बाद किए सीधा वीडियो पे बढ़ेंगे और जानेंगे कैसी कंपनी है और कौन सी बेटर है इससे। तो सीधा बढ़ते हैं टाइम बर्बाद किए बिना, चलिए आगे।
तो गाइज मेनली अपन की पाँच वेरी नोन कंपनीज है, तो मैं उन्हीं के बारे में डिस्कस करूँगा। बहुत सारे छोटे कंपटीटर्स भी हैं, बट वो मार्केट कैप फिर 100 करोड़ के आजू बाजू पे चले आते हैं, तो वो एक्चुअली इन सबसे कम्पीट करने वाली कंपनीज नहीं है, इसलिए मैंने सोचा कि उसको डिस्कस नहीं करेंगे। आज अपन देखेंगे एनटीपीसी ग्रीन, अपन का Adani green, JSW energy, Tata power और एनएचपीसी। आप बोलेंगे ये दोनों कंपनी तो थर्मल में भी करती है, गाइस करती है थर्मल में, मना नहीं कर रहा, बट अपन सिर्फ ग्रीन एनर्जी का पार्ट डिस्कस करेंगे उनका। वैसे ही होगा क्योंकि कंपैरिजन चाहिए ना, तो सिर्फ मैं अडानी ग्रीन के साथ करूँगा तो मज़ा नहीं आएगी उतनी, इसलिए मैं मेनली अपन को इन दोनों का कंपैरिजन करना है, उसके अलावा थोड़ा सा इन सब का भी वॉच ले लेंगे अपन, ठीक है। तो गाइस दैट्स द थिंग. सबसे पहले ऊपर ऊपर की चीज़ें जान लेते हैं, फिर डिटेल जानेंगे और फिर जानेंगे विजन्स क्या है ये कंपनीज के, ठीक है। तो अपन अगर देखिए यहाँ पे, तो अपन को सबसे पहले मिलता है एनटीपीसी ग्रीन, ठीक है। ये एनटीपीसी ग्रीन जो है वहाँ पे अपन को दिख रहा है कि पी रेशियो अपन को 317 का मिल रहा है, 317 लायक नहीं है वो 317 के, मैं बताऊंगा क्यों नहीं है, ठीक है। चलिए अपन को 317 का सबसे पहले पी रेशियो मिल रहा है, इंडस्ट्री पी से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। फिर अपन को आरओसी लोवेस्ट मिल रहा है, समझ लीजिए सब में लोवेस्ट है, ठीक है, एल लोवेस्ट है ये, ठीक है। फिर मैं बुक वैल्यू सब बताऊंगा आपको। प्रॉफिट ग्रोथ हाईएस्ट है, नॉट गोना से वो झूठ है। सेल्स ग्रोथ भी बहुत सही है, क्योंकि अभी अभी ये लोग ग्रीन एनर्जी में घुसे थे, इसलिए इनकी सेल्स ग्रोथ बहुत अच्छी आ गई, ठीक है। डेट बहुत कम है कंपनी के पास दूसरों से कंपेयर किया जाए तो, ठीक है। अगर दूसरों से कंपेयर नहीं करोगे तो कुछ फर्क नहीं पड़ता इतना। डेट टू इक्विटी दूसरों का ज़्यादा अच्छा है, जेएसडब्ल्यू एनर्जी का अच्छा है इससे, टाटा पावर का अच्छा है, एनएचपीसी का भी अच्छा है इससे तो बहुत ज़्यादा, ठीक है। वही चीज़ है, अपन मेनली ये रेशियोज पे डिस्कस कर रहे थे, इसलिए वाइल अपन को अडानी ग्रीन डायरेक्ट आधे पी में मिल रहा है, डेढ़ सौ के पी में मिल रहा है, उससे ज़्यादा वैल्यू ला रहा है कि नहीं ला रहा है टेबल में, ये जानना जरूरी है। पेग रेशियो बहुत हाई है, मतलब ग्रोथ इतनी नहीं आ रही कंपनी में। आरओसी सेकंड हाईएस्ट निकाल रही है अपने लिए, बुक वैल्यू बहुत हाई है, अंडरस्टैंडेबल, प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ इतनी नहीं हो पा रही है, डेट भी सबसे हाई है, खेल रहा है अभी, ठीक है। तो फिर अगर अपन जेएसडब्ल्यू एनर्जी देखें, this is a considerable company, क्योंकि अपन को पेग रेशियो ठीक मिल रहा है, कम तरफ ही मिल रहा है अपन को। आरओसी is third largest, ठीक है। देन अपन को बुक वैल्यू भी ठीक ठीक मिल जा रही है इसकी, तब भी जस्टिफाइबल है, और प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छी है, सेल्स ग्रोथ इज ओके अपना, debt to equity ratio low सेकंड लोएस्ट है, तो दैट्स अ गुड थिंग, ठीक है। डेट कम है कंपनी के पास, वही समझ गए अपन, ठीक है। टाटा पावर, तो टाटा पावर मेरे को पर्सनली इतनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं साउंड करती है, क्योंकि ये और एक काम करती है, वो है ट्रांसमिशन का, जो मेरे को नहीं चाहिए मेरे पोर्टफोलियो में, क्योंकि अगर मैं जनरेशन में फोकस कर रहा हूँ तो सिर्फ जनरेशन पे फोकस करेंगे अपन। ट्रांसमिशन के लिए तो आप पावर ग्रिड उठा लिए, बहुत सारे स्टॉक है, अडानी सोल्यूशंस, वो सब इसके कॉम्पिटिशन है, ठीक है। तो ये तीनों से कम्पीट करती है, जनरेशन वालों से भी, फिर डिस्ट्रीब्यूशन वालों से भी, और जो ग्रीन एनर्जी और थर्मल सब में कम्पीट करती रहती है। मैं तो, तो एक बार ऐड कर ही लेते हैं, ठीक है। पेग, पेग रेशियो सबसे लोएस्ट है, देन अपन को आर ओ सी सब, आ, सबसे हाईएस्ट मिल रहा है। दैट्स द थिंग बिकॉज वो बहुत सारे सेक्टर्स में काम कर रही है। प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ इसीलिए नहीं आ पाता है क्योंकि ये बहुत सारे सेक्टर्स में काम कर रही है। While N H P C is the most attractive in all of these, आप देख सकते हैं एक बार के लिए। तो अपन सबसे पहले एकदम सटीक अपन उठाएंगे, क्या करेंगे अपन, एनटीपीसी ग्रीन खोला मैंने एक बार के लिए, ठीक है। अपन अब जाएंगे नीचे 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 नीचे, यहाँ पे मैं लिख दूंगा अडानी ग्रीन के साथ मेरे को डिटेल कंपैरिजन चाहिए, तो अडानी ग्रीन के साथ डिटेल कंपैरिजन खोल दिया अपन ने, ठीक है। सबसे पहले अपन जानते हैं कंपनीज क्या है। मार्केट कैप इसका एक लाख नब्बे हज़ार करोड़, नौ हज़ार करोड़ है, इसका दो लाख करोड़ है, समझ लीजिए, ठीक है। अब पी रेशियो इसका डबल का है, तो अगर मैं हाफ ला दूं कंपनी को तो ये पचास हज़ार करोड़ की कंपनी है। अगर मैं डायरेक्ट कंपटीशन पकड़ूं तो, ठीक है, इससे डायरेक्ट कंपटीशन, तो क्या हुआ, अडानी ग्रीन इससे चार गुना बड़ी कंपनी है, इससे चार गुना बड़ी कंपनी है अडानी ग्रीन। तो अभी वो समझना अपने लिए ज़रूरी है, पहले तो मैंने बोला वो समझाते हैं पहले, ठीक है। तो वही चीज़ है, आ, बहुत बड़ी कंपनी है उसके सामने। R O C is better on this side, इसको टिक मिलता है। R O E is also better on this side, एक टिक और मिलता है अडानी ग्रीन को। आ, फिर अपन को डेट, डेट कम है इस कंपनी पे, बट मैं चार गुना से कंपेयर करूंगा तो अठारह का अगर चार गुना अपन करें तो कितना आता है वो, वो आता है अपना सेवेंटी टू थाउजेंड करोड़, ठीक है। तो अगर मैं एकदम सेम टू सेम लूँ ना दोनों का मार्केट कैप एक्चुअली कंपेयर करूँ एक्चुअल कंपैरिजन, तो दोनों इसमें ज़्यादा है इसका, तो इसको मिलता है क्रॉस मार्केट्स में। मैं बता रहा हूँ आपको सही सही चीज़ें। फिर प्रॉफिट ग्रोथ के लिए इसको टिक मिलता है, ठीक है, एक पॉइंट इसको मिल गया अपन को। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो इसका ज़्यादा है तो और एक टिक मिल गया, बहुत अच्छी चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं अपन को, वो सब भी देखेंगे अपन, ठीक है। फिर अगर अपन देखें तो इसका सबका आ नहीं रहा डेटा क्योंकि अभी तक अपलोड नहीं हुआ एनटीपीसी ग्रीन का, तो एनटीपीसी ग्रीन का डेटा अपलोडेड नहीं है, that's why we can't see it. But the thing is ये लोग अभी अभी स्टार्ट किए थे इसलिए ज़्यादा है ऑफकोर्स, बट मैं चार गुना लूंगा तो नौ दो हज़ार का चार गुना होता है आपका, आपका एट थाउजेंड करोड़, ठीक है। तो उसको उतना निकालना चाहिए, बट वो नहीं निकाल पा रही है इसका कंपैरिजन में। तो सेल्स इसकी ज़्यादा है अगर मैं एकदम एब्सोल्यूट टर्म्स में देखूँ, I would say that. OPM of course NTPC green का ज़्यादा है तो इसको टिक मार्क मिल जाता है भाई, जो चीज़ें अच्छी है अच्छी है भाई एनटीपीसी ग्रीन में भी, बट वो इतना जस्टिफाई नहीं कर पा रहा है, इसलिए मैं आपको नहीं सजेस्ट कर रहा हूँ कंपनी, सिंपल बात है एकदम, ठीक है। जबकि प्रॉफिट बिफोर टैक्स ज़्यादा अच्छा है, नेट प्रॉफिट बहुत ज़्यादा गिर जा रहा है इसका। वहीं पे दिक्कत है, कुछ कुछ है इस जगह। हाँ ये अपन जान लेते हैं, बैलेंस शीट देख लेते हैं, यही सही चीज़ है, सटीक चीज़ें तो यही हैं, उसके अलावा तो सब छोड़ दे चल जाएगा। रिजर्व्स एनटीपीसी ग्रीन के पास सिर्फ 500 करोड़ के हैं, वाइल अडानी ग्रीन के पास 8,250 करोड़ के हैं। बोरिंग्स इसके पास 13,000 करोड़ की है, वाइल अडानी ग्रीन के पास बहुत ज़्यादा बोरिंग्स है। बट अगर मैं एब्सोल्यूट टर्म से फिर से कंपेयर करूँ तो फिर यही आएगा 60,000 करोड़ के आजू बाजू की बोरिंग्स, और ये है 64। तो इधर अडानी ग्रीन की बोरिंग्स ज़्यादा है गाइस, तो that's not a good thing. Debt to equity इसका अच्छा है, एनटीपीसी ग्रीन को यहाँ पे पॉइंट मिलता है, यहाँ पे भी उसी को पॉइंट मिलता है, यहाँ पे अडानी ग्रीन को पॉइंट मिलता है। फिर अगर अपन देखिए फिक्स्ड एसेट्स, तो एसेट्स किसके ज़्यादा है एब्सोल्यूट टर्म्स में जाए वापस से अपन, तो फिर तो दोनों के सेम है, इक्वल है दोनों, ठीक है, इक्वल में इस बार इक्वल मिल गया दोनों को पॉइंट, ठीक है। एंड फिर अपन को आरओसी कौन अच्छा निकाल रहा है, अडानी ग्रीन, ठीक है। तो ये कंपैरिजन टाइप हो गया यहाँ पे। Ratio ratio we won't compare, we just want to see क्या है इसका, ठीक है। Largest renewable energy public sector enterprise, ठीक है। ये देखिए गाइस क्या क्या एकदम जोरदार डाला है ना इन्होंने। देखिए लार्जेस्ट, यहाँ पे मैं आपको खेल बता रहा हूँ, largest renewable energy public sector, ये पब्लिक जोड़ दिए इधर, ठीक है। Enterprise in India excluding hydro, क्योंकि हाइड्रो में तो एनएचपीसी एकदम मार जाता है अपना हाथ, वही चीज़ है गाइस, नहीं समझ रहे लोग, ठीक है। 26 गीगावाट का ये लोग का है और ये ऑपरेशनल नहीं है, अभी तक बनना बाकी है, ये बस सिर्फ ऑपरेशन कितना है पता है आपको, 3.3 गीगावाट इसमें से, और माँ तो ऐसे रहे 26 गीगावाट है हमारे पास अभी से, नहीं है भाई वो बहुत बाकी है इनका होना अभी तक। मैं वो समझाता हूँ आपको, सीधा बैलेंस शीट पे जाके अपन नहीं समझेंगे दूसरा सब कुछ, अपन देखेंगे सी डब्ल्यू I P कम चल रहा है अभी के लिए, इतना ज़्यादा है ही नहीं। बोरिंग्स बढ़े जा रही है, बढ़े जा रही है, एसेट्स जस्टिफाई कर नहीं पा रहे हैं, सब बता रहा हूँ क्या क्या बोल रहा हूँ। बोरिंग्स यहाँ पे देखो, यहाँ से यहाँ पे कितनी बढ़ गई, ठीक है, बट रिजर्व्स भी इतने नहीं बढ़ पाए, प्लस अपन को एसेट्स भी नहीं बढ़ते हुए दिखे इतने, प्लस ये लोग क्या कर रहे हैं मेरे को नहीं समझ में आ रहा। ये लोग बोलते हैं कि सत्रह gigawatt twenty six F Y twenty six तक ये लोग सत्रह गीगावाट कमीशन कर लेंगे। I am like great bro, अगर ये कर लिया ना तो ये लोग अलग चलेंगे अपने में, ठीक है। और इनके बहुत सारे जॉइंट वेंचर्स है, not gonna से, क्योंकि N T P C, O N G C के साथ भी है, ऑयल इंडिया के साथ भी है, आई ओ सी एल के साथ भी डाला हुआ है, बहुत सारे जॉइंट वेंचर्स है, तो इनको वहाँ से फ़ायदा मिल जाता है। लीज देखो, लीज लैंड ज़्यादा है, लीज होल्ड लैंड ज़्यादा है, इनका लीज भरना पड़ेगा इनको। इस typically lease agreements is ranging from twelve to forty years, तो फोर्टी ईयर्स में फ्यूचर खत्म नहीं होने वाला है, बट फोर्टी ईयर्स में इनको वापस से भरना पड़ेगा, so that's not the good thing, ठीक है। तो वही चीज़ मेरे को अच्छी नहीं लगती। वाइल सीधा मैं अगर अडानी ग्रीन पे जाऊँ, ठीक है, यहाँ पे मेरे अडानी ग्रीन पे जाऊँ ना, तो अभी इसका कितना है, ठीक है। अभी देखो, अभी देखो, अभी देखो, अभी सच चीज़ बताता हूँ मैं। इंडियाज लार्जेस्ट पावर, इसने कुछ भी नहीं डाला दूसरा, इंडियाज लार्जेस्ट ही हूँ भाई मैं, तुम समझ जाओ ये चीज़। इनके पास 11 गीगावाट की ऑपरेशनल कैपेसिटी है, वाइल एनटीपीसी ग्रीन के पास 3 गीगावाट की ही है बस, ठीक है। तो कौन सा ज़्यादा हुआ? अडानी ग्रीन, ठीक है। And it's rank the second largest solar PV developer, photovoltaic cells जो होती है ना, वो डेवलपर सेकेंड लार्जेस्ट है वर्ल्ड का, ठीक है। तो छोटी चीज़ें नहीं है ये, क्लेम्स छोटे बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कंपेयर टू 5.4 ये लोग एक ही दो ही साल में बहुत सारा अचीव कर लिए, okay. And 11 gigawatt under construction में है, तो मतलब इनका टोटल ये लोग पहुंचा देंगे थोड़े टाइम में 22 गीगावाट के आजू बाजू, ठीक है। मैं ये सोच रहा हूँ इसका अपन दोनों का वो खोलेंगे पीडीएफ, ठीक है, और जानेंगे क्या होने वाला है। तो ये देखिए, it intends to increase its renewable capacity from 11 gigawatt to 50 gigawatt, ठीक है। इनका एम्बिशियस गोल्स हैं 15 गीगावाट 2030 तक लाएंगे और 10% ये लोग ही मीट कर लेंगे एनर्जी की, अगर इनका कुछ कैंसिल नहीं होता है तो, ठीक है। वो चीज़ जानना ज़रूरी है। और फिर तो अपन इतना एक्सपेंशन तो ये रहा थर्टी, थर्टी गीगावाट का तो कवर्धा में चल रहा है, जो 2029 तक ख़त्म हो जाएगा, तो वहीं से इनको बहुत ज़्यादा मिल जाएगी कैपेसिटी के लिए। बट अगर वो प्रोजेक्ट कैंसिल नहीं होता है तो, क्योंकि वो प्रोजेक्ट में बहुत सारी दिक्कतें आ चुकी है, मैंने पहले आपको बता दिया था, बहुत सारी दिक्कतें हैं, तो वही दिक्कत बहुत सारी हो रही है यहाँ पे, तो कुछ तो है। अब मैं रिन्यूएबल सेक्टर में इसलिए प्रेफर नहीं करता ज़्यादा इन्वेस्ट करना, और मैं पर्सनली इतना इन्वेस्ट करके भी नहीं रखा हूँ। सच बात बता रहा हूँ आपको, सच करवा होता है भाई, तुम समझ जाओ जितना जल्दी अच्छा भी होता है, क्योंकि नहीं है इतनी अच्छी कंपनी भाई, समझो। और ये गिरा क्यों था आपको पता है, ऑफकोर्स यूएस वाला जो लगा था उस पर वही कारण से गिरा है, आप जाके देख सकते हैं न्यूज़ एक बार के लिए। तो वही है गाइज, ये लोग भी प्रॉफिट बढ़ा रहे हैं, बट इनके एसेट्स बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ये मानना पड़ेगा अपन को, ठीक है। चार हज़ार नहीं, चलो ये अपन कोरोना के बाद ही देखते हैं, अट्ठाईस हज़ार करोड़ से सिक्सटी फोर थाउजेंड करोड़, लगभग थ्री एक्स का जंप है ये, ठीक है, two point five to three X का जंप है। और सी डब्ल्यू I P बहुत हाई चल रहा है अभी, अच्छी बात है, क्योंकि हाई चलेगा तो मतलब जल्दी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस हो रहा है, बट ये लोग भी जस्टिफाई नहीं कर पा रहे यहाँ पे। तो मैं तो अभी भी रिलाई करना होगा ना, मैं कभी भी थर्मल पावर प्रोड्यूसर के मैं ज़्यादा रिलाई करूँगा। और थर्मल में कौन सा आता है अपना Adani power, because it has the one of the lowest P E ratios in whole sector. मैं बताऊंगा आपको, तो देखो अडानी पावर का इतने का पी ए सत्रह का बस, इंडस्ट्री से कंपेयर करें तो सबका ज़्यादा है उससे तो लगभग। तो वही चीज़ें मेरे को इतना पसंद नहीं। प्लस एक <laughs> सबसे बड़ी बात तो ये है, <laughs> एक कॉमेडी वाली बात तो ये है, एन टी पी सी ग्रीन, ठीक है, आप समझना इसका फुल फॉर्म क्या होता है एन टी पी सी ग्रीन का, <laughs> national thermal power national thermal power corporation green. <laughs> मतलब क्या कॉमेडी मारना इन्हीं को पता है भाई, हम क्या ही बोले अब। चलो भाई, जो कंपनी है गवर्नमेंट ने कुछ सोच के तो किया होगा। Cash flow positive company Adani green, ये जान लीजिए। और दूसरे तीनों का तो अपन ऊपर ऊपर से देख लेंगे, बस मेरे को ये जानना है कि कितना कितना एम कर रहे हैं लोग, ठीक है। तो इतना है thermal, okay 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 okay, presence across renewable segments, okay, Tata power, easy charge, brownfield expansion, टारगेट, हाँ ये टारगेट आ गया अपना, चलिए गुड। तो अपना इनका टारगेट है 2030 तक 500 गीगावाट। भाई मतलब क्या टारगेट है भाई, मैं बता रहा हूँ अडानी ग्रीन टारगेट कर रहा है कि वो करेगा अपना 50 गीगावाट, ठीक है। और ये लोग टारगेट कर रहे हैं कि इन लोग को करना है 2030 तक 500 गीगावाट, ठीक है। तो ये लोग मतलब चाहते हैं कि ये लोग अपना 25 से 30% इंडिया की बिजली का खपत इन्हीं की तरफ से जाए। तो आपको अगर एम्बिशियस में बीट, बेट करना है तो कर सकते हैं, that's a good thing. Plus अपन को क्या क्या देखने मिल रहा है यहाँ पे, out of which 179 is installed by on twenty third October, 97 gigawatt of projects are work in progress, 224 gigawatt auctioning needed until okay company wants to achieve 20 gigawatt of green. बहुत कम है इनका गोल, 20 गीगावाट ही है ग्रीन का। वाइल अडानी का क्या था अपना 50 और एनटीपीसी का था 26, ठीक है, 26 है उनका गोल, ठीक है, 26 है उनका गोल, ठीक है। तो वही चीज़ है, इसका भी ज़्यादा ही नहीं है एम्बिशियस, बट इनका 500 गीगावाट का अलग ही एम्बिशन है, तो आप डाल के डाल सकते हैं अगर देख के आपको डालना हो तो, क्योंकि एम्बिशन तो बहुत दूर दूर के हैं, तो वो चीज़ देख लीजिएगा एक बार। जे एस डब्ल्यू एनर्जी भी देख लेते हैं अपन क्या क्या है इनका, ठीक है। थर्मल नहीं, रिन्यूएबल एसेट मेरे को बताओ क्या है, चलो ठीक है। रिन्यूएबल एसेट है इनके 6 गीगावाट के अभी के लिए, तो बहुत अच्छे खासे रिन्यूएबल एसेट है, I wouldn't say that's bad, अच्छे खासे हैं। एंड अपन को अपकमिंग प्रोजेक्ट्स ये रहे हैं, हाँ, तो ये 2.1 गीगावाट का एक विंड प्रोजेक्ट्स आ रहा है और दूसरा तो है नहीं इतना। एंड अपन को और क्या देखने मिल रहा है इसमें, commissioning of S I wind projects, total current capacity becomes 7 gigawatt अभी के लिए, ठीक है। 7 गीगावाट ये लोग बोल रहे हैं कि हम लोग कर चुके हैं, आप समझो इस चीज़ को। केपेक्स प्लान करके रखा है इन लोगों ने, कुछ ऐसे गोल नहीं डाला है, बट ये चीज़ इन लोगों ने बोला है कि, अ, डबल कैपेसिटी करनी है इनको, और, अ, percentage age of installed capacity of renewable hydro from 30% to 60-70% of total capacity. तो ये लोग क्या करने वाले हैं, जैसे Tata power is focused on thermal, ठीक है, थर्मल में Tata power, T for Tata, T for thermal, और जे एस डब्ल्यू एनर्जी जो है वो चाहता है कि 70% बिजली हम लोग रिन्यूएबल से बनाएं। तो ये लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस सोच रहे हैं, इसलिए इसको ज़्यादा पी रेशियो मिल रहा है, और ये शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टस सोच रहा है, इसलिए इसको 34 का ही पी रेशियो मिल रहा है अभी के लिए, ठीक है। वही चीज़ें हैं, मैं आपको समझा दिया ऊपर ऊपर का। एक आखिरी अपनी कंपनी थी, जान लेते हैं, खत्म करते हैं आज का पूरा डिटेल कंपैरिजन। यहाँ पे एनएचपीसी खोल लिया अपन ने, और ये देखो इसके पास 7 गीगावाट है अभी, ठीक है, 7 गीगावाट है इसके पास रिन्यूएबल सोर्सेज ओनली, ठीक है। तो आ, ओके, हाइड्रो मतलब रिन्यूएबल में ही आता है वो, अपकमिंग प्रोजेक्ट्स है इनके दस गीगावाट के, ठीक है, दस गीगावाट के इनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स भी हैं, तो मैं मिला के सोच लेता हूँ बीस गीगावाट के आजू बाजू का है इनका, ठीक है, एम। एंड यहाँ पे solar power project status, okay ठीक है, एमओयू साइन किए हुए हैं, रिसीवेबल्स ऑफर फॉर फोकस, हम्म, तो ये है दस गीगावाट का फोकस, तो ये लोग भी वही फोकस कर रहे हैं, दस गीगावाट का करना है, और कुछ ऐसा एम नहीं है कि मेरे को इतने गीगावाट पहुंचना है कि उतना गीगावाट। अपन को तीन कंपनी का एम मिला है, तीन कंपनी को अपन कंपैरिजन करेंगे तो जान जाएंगे अपन को क्या करने वाले हैं। अब ही सबसे अट्रैक्टिव आपको कौन सा लगा कमेंट्स में डाल दीजिएगा गाइस, क्योंकि थोड़ी सी लंबी वीडियो थी, मैंने सोचा शेयर कर दूं क्योंकि जरूरी है। लोग N, N H, N T P C green में डाल रहे हैं, उसका कोई सेंस नहीं बन रहा है मेरे को पर्सनली, तो जीरो सेंसफुल लग रही है वो कंपनी, मेरे को जस्टिफाई नहीं कर पाएगी ज़िंदगी में वैल्यूएशन, ठीक है, उसको दुगनी प्रॉफिट करने पड़ेंगे तब जाके अडानी ग्रीन के पी को मैच कर पाएगी, which means that उसको बहुत फटाफट फटाफट ग्रो करना पड़ेगा, बट वो अभी टाइम ले सकता है थोड़ा सा। So look on that, share this video with your Twitter friends so भी इस इंफॉर्मेटिव इंफॉर्मेशन को जान जाए, and do following for updates just like this. Till then stay safe, safe investing.